हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग सीखेंगे कैसे हम लोग angel one एप्लीकेशन के अंदर कोई भी ऑर्डर को प्लेस कर सकते हैं एंड डिटेल्स में हर एक ऑप्शन को मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं, जिससे कि आपका कोई भी डाउट ना रहे। अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो इस चैनल के अंदर आपको इस तरीके का इन्फॉर्मेटिव कंटेंट रेगुलरली बेसिस पे मिलता रहता है, तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले गाइज, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल पर मैं stock market, commodity market, crypto market से रिलेटेड अपडेट आपको डेली का बेसिस पे करता रहता हूँ, तो डेफिनेटली वहाँ पर भी जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। तो गाइज, angel one एप्लीकेशन के अंदर आपको ऑर्डर प्लेस करने के लिए सबसे पहले आपको एक angel one का अकाउंट चाहिए, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आपका अकाउंट नहीं है तो वहां पे जाके सबसे पहले आप आपका अकाउंट ओपनिंग कर लीजिए। केवाईसी कंप्लीट करने के बाद अगर आप ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। अभी ऊपर की तरफ आपको सर्च बार का ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको जो भी स्टॉक्स को सर्च करने हैं आप उसको सर्च कर सकते हो। तो अगर मैं यहाँ पे बाजाज, बाजाज फाइनेंस मान लो कि बाजाज फाइनेंस का मेरे को यहाँ पे एक स्टॉक्स खरीदना है, उसका ऑर्डर प्लेस करने के लिए आपको जस्ट इस स्टॉक्स को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप चाहते हो तो वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो। तो वॉच लिस्ट में ऐड करने के बाद आपको जस्ट यहाँ पे बाय एंड सेल का ऑप्शन मिल जाता है। बाय का ऑप्शन पे आप जैसे ही प्रेस करोगे तो ऊपर की तरफ आपको डिलीवरी, इंटरडे, पे लेटर का ऑप्शन मिलता है। अगर आप डिलीवरी को चूज करते हो तो आप लॉन्ग टर्म के लिए इस स्टॉक्स को होल्ड कर सकते हो। जैसे कि आज अगर आप इसको खरीदोगे तो कल भी बेच सकते हो, एक साल बाद बेच सकते हो, दो साल बाद बेच सकते हो, मतलब कि आपका जब मर्जी आप तभी इस स्टॉक्स को सेल कर सकते हो। लेकिन वहाँ पे अगर आप इंटरडे को चूज करके बाय करोगे तो आपको यहाँ पे क्लियरली आपको एक नोटिस दिया जाएगा कि मार्केट बंद होने से 15 मिनट पहले ये जो स्टॉक्स होगा इस स्टॉक्स को सेल करके आपको निकल जाना होगा। 9:15 से लेके 3:15 तक आप इसको होल्ड कर सकते हो एंड उसके बीच में ही आपको कभी भी आपको सेल करना है अगर आप बाई करते हो तो फिर। तो इसलिए हम लोग ऑल टाइम डिलीवरी को चूज करेंगे क्योंकि हमें लॉन्ग टर्म के लिए इसका ऑर्डर प्लेस करना होगा। तो ऑर्डर प्लेस करने के लिए आपको जस्ट डिलीवरी को चूज करने के बाद आप नंबर ऑफ शेयर आप डाल सकते हो कि कितना शेयर आपको बाय करना है। अगर आपको 10 शेयर बाय करने हैं, 2 शेयर बाय करने हैं, आपको जितना भी शेयर बाय करने हैं आप उस शेयर का नंबर आप यहाँ पे पुट कर दो। उसके बाद आपको लिमिटेड मार्केट का ऑप्शन मिलता है। अगर आप लिमिट ऑर्डर पे बाय करोगे तो होगा क्या कि आपका जो मन का जो पसंदीदा जो प्राइस है उसी प्राइस पे बाय होगा। अगर आप मार्केट ऑर्डर पे बाय करोगे तो मार्केट में जो प्राइस रनिंग रहेगा उसी मार्केट रनिंग प्राइस में किसी भी प्राइस पे एग्जीक्यूट हो सकते हैं आपका ऑर्डर। तो ऑल टाइम आप यहाँ पे जो है कि आपका अगर मान लो कि 6950 में मेरे को ये ऑर्डर एग्जीक्यूट करना है तो सेम जब भी मार्केट ये प्राइस टच होगा तब भी जाके मेरा ये ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा, वरना नहीं होगा। करंटली अगर मार्केट प्राइस देखोगे तो मार्केट का ऑप्शन पे सिलेक्ट करती है आपको देखने के लिए मिल रहा है कि 6956.35 पैसा अभी किस टाइम पे इसका प्राइस चल रहा है। तो इसी बेसिस पे आप लिमिट ऑर्डर लगाना चाहते हो तो वो भी पुट कर सकते हो। उसके बाद आपको चार्जेस का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पे एक चार्जेस काटा जाता है, जो चार्जेस होता है आपका बाइंग एंड सेलिंग के टाइम पे। यहाँ पे आपको दो चार्जेस पे करना पड़ता है, एक चार्जेस पे करना पड़ता है बाइंग के टाइम एंड दूसरा चार्जेस आपको पे करना पड़ता है सेलिंग के टाइम। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो सिक्सटीन रुपीज का हमें यहाँ पे चार्जेस पड़ रहा है। उसी बेसिस पे जब आप सेल करोगे तो वहाँ पे भी एक चार्जेस काटा जाएगा। तो कुछ इसी तरीके से आपका जो ऑर्डर है इस ऑर्डर को रेडी कर सकते हो। आपको नीचे स्मार्ट ऑर्डर का ऑप्शन मिलता है, अगर आप चाहते हो तो यहाँ पे स्टॉप लॉस भी पुट कर सकते हो। अगर आप जीटीटी ऑर्डर क्रिएट करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। इसके बाद आपको जस्ट प्लेस बाय ऑर्डर का ऑप्शन पे प्रेस कर दो एंड मार्केट अभी किस टाइम पे बंद है जिस वजह से मेरे को इस तरीके का नोटिस दे रहा है। बाकी अगर आप नीचे की तरफ यहाँ पे देखोगे तो आपको यहाँ पे कितना मार्जिन रिक्वायर्ड है वो मार्जिन भी आपको शो कर दिया जाता है।
जस्ट आप प्लेस बाय ऑर्डर का ऑप्शन पे प्रेस करके आपको भी इस तरीके का कन्फर्म का ऑप्शन मिलेगा ओपन मार्केट में। आप जब भी इसको कंफर्म करोगे तो इंस्टेंट आपका बाइंग ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। लिमिट ऑर्डर पे अगर आप सिलेक्ट करके रखोगे तो लिमिट ऑर्डर पे, अगर आप मार्केट ऑर्डर सिलेक्ट करके रखोगे तो मार्केट ऑर्डर पे। सो आई होप गाइस कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे कोई भी आप ऑर्डर को एग्जीक्यूट कर सकते हो angel one एप्लीकेशन के अंदर। अगर आपको फिर भी किसी भी तरीके का डाउट है तो डेफिनेटली आप मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। अगर आप चैनल पर नहीं हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।